दोस्तों, उत्तर प्रदेश में एक नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का हर टेट और सी टेट पास अभ्यर्थी को इंतज़ार है। आप इस वीडियो में हमारे साथ लास्ट तक बने रहेंगे। काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो आज इस वीडियो में हम आपसे, आपको बताएंगे, आपसे बात करने वाले हैं। हो सकता है कि आप कहीं ना कहीं जैसे में जो डीमोटिवेट होकर के बैठे हो, कुछ चीज़ें ऐसे मिल जाएं जो आपको फिर से पुनर्बलित कर दें, आपको पुनर्बलित कर दें और फिर से अपने काम में जुट जाएं। यहाँ पर एक और लेटर आप देख पा रहे होंगे, अभी एक दिन पहले का ये लेटर है जो कि बघेल सर सचिव बेसिक शिक्षा परिषद को लिखा गया है। और यहाँ पर जो समस्त टेट और सी टेट पास प्रशिक्षित हैं उनके द्वारा ये लेटर हैंड टू हैंड जो है वो दिया गया। हम आपको बता दें, जब हम बात करते हैं एक नई शिक्षक भर्ती को लेकर के, तो ये पत्र ही हमें देखने को मिल रहे हैं। जैसा कि मैंने लिखा, पत्र ही पत्र, लेकिन भर्ती का दूर दूर तक कहीं अता पता नहीं है। ये इंतज़ार बीमार बना रहा है। यहाँ पर हम आपको बताएं, ये इस तरीके का जो वेट करना है, या तो सरकार ये बता दे कि भर्ती कब आएगी, इस समय आएगी, तो आप लोग आश्वस्त हो जाएं और अपने काम में लग जाएं। और दूसरी चीज़, यहाँ पर अभी कहीं भी चार साल हो गए, जैसा कि इस लेटर में बताया गया है, आप भी बहुत अच्छे तरीके से जानते हो, जनवरी 2019 और सारी चीज़ें, उसके बाद जो है भर्ती का कहीं भी नामो निशान नहीं है। इसमें वही बात कही गई है कि माननीय मोदी जी का जो कहना था नौकरियां देने को लेकर के, दस लाख नौकरियां देने को लेकर के, और यहाँ पर जो भी विभाग हैं, जो भी खाली पद हैं, उन पर एक नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती दी जाए। अभी ये तो हम नहीं बता सकते कि आपकी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती जो है वो कब आएगी, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो आपसे मेरा सवाल भी है और आपको कहीं ना कहीं वो चीज़ ऐसे में फिर से मोटिवेट करेगी अपना काम करने के लिए। यहाँ पर अगर हम बात करें, आप बहुत अच्छे से इस चीज़ को जानते हो कि परिस्थितियाँ हर वक्त एक जैसी नहीं रहती हैं। एडवर्स कंडीशन चल रही है, विपरीत परिस्थिति चल रही है, लेकिन ये विपरीत परिस्थिति हर समय नहीं रहेगी। आज दुख है, आज थोड़ा सा आप डीमोटिवेटेड अपने आप को फील कर रहे हो, कल को बिल्कुल आप आगे बढ़ोगे। ऐसे में आज से ही आप अपने आप को मोटिवेटेड फील करोगे, इंट्रिंसिक मोटिवेशन लेकर के आइए जो आपको पुनर्बलित करे। आप जानते हो समय, समय बहुत बलवान है, ये बात बहुत अच्छे से याद रखिएगा। आज समय विपरीत है, लेकिन ये चीज़, ये कंडीशन हर वक्त नहीं रहेगी। अब दूसरी जो सबसे बड़ी चीज़ है वो ये है, जहन में हमेशा ये चीज़ आता है कि एक नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती हमें देखने को कब मिलेगी। आप अपने आप से भी ये सवाल पूछ रहे होते हो कि ठीक है, एक नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती कब आएगी, फिर आकर के हमसे पूछते हो, अदर जो भी आपके गुरुजी हैं, जो भी आपको पढ़ाने वाले हैं, वहाँ पर पूछते हो। अब आज से ये चीज़ तो आपको पता है कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आएगी तो जग जाहिर हो जाएगा, हम भी आपको बताएंगे, आप खुद ब खुद जान जाएंगे उसे।
अब अपने आप से ये सवाल पूछना शुरू करिए कि आखिर जो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आएगी उसमें चौदह विषय हैं, कितने सब्जेक्ट आपने उसमें कंप्लीट कर लिए हैं। आपको पता है कंपटीशन बहुत ही तगड़ा होगा, बहुत सारे स्टूडेंट हैं, लाइफ टाइम वैलिडिटी भी जो है आपका कर दिया है। जब हम टेट सी टेट को लेकर के बात करते हैं, बहुत सारी भीड़ है और उस भीड़ में आप अपने आप को अलग करके कैसे एक सहायक अध्यापक या अध्यापिका के पद को आप सुनिश्चित करेंगे। तो ऐसे में आप अपने आप से ये सवाल अब पूछना शुरू करिए कि कितने सब्जेक्ट आपने चौदह विषय में जो है ऐसे में कहा, चौदह विषयों की कितनी चीज़ें, कितने कंटेंट को, कितने मार्क्स की चीज़ों को आपने प्रिपेयर कर लिया है। यहाँ पर MAHESH ACADEMY की बात करें, इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यूट्यूब चैनल की बात करें, प्लेलिस्ट में लगभग 60 परसेंट आपका super tet का सिलेबस हमने करवाया हुआ है। आप फ्री में उन्हें देखें, औरों को भी बताएं ऐसे में, और यहाँ से अपने आप को ओवरकम करें, अपने आप को इन परिस्थितियों से निकालने की कोशिश करें। भर्ती आएगी ज़रूर दोस्त, समय का फेर है बस। और जैसा कि मैंने बोला, समय बहुत बलवान है। अपने आप को ऐसे में पुनर्बलित करते रहिए। जो मैंने बोला, सवाल जो पूछना है वो ये नहीं कि भर्ती कब आएगी, आएगी तो पता चलेगा ही। सवाल ये पूछिए कि आपने उन चौदह विषयों में कितने मार्क्स का या कितनी तैयारी आपने कर ली है। उम्मीद करते हैं एक नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आपके लिए जल्द ही आए। ईश्वर से कामना करते हैं कि जल्दी ही वो भर्ती आपको देखने को मिले और सभी सहायक अध्यापक और अध्यापिका के पद पर चयनित हों। मिलते हैं आपसे एक और वीडियो में बहुत जल्दी ही। जय हिंद, जय भारत, वंदेमातरम्।